तो इस बारे में बात करने वाले एच सी लिमिटेड की तो इस स्टॉक के अंदर हमारी अराउंड सत्तर के आसपास की बाइंग है। उसके बाद ये स्टॉक सौ तक गया था। ठीक है, वहाँ पर पार्सल प्रॉफिट बुकिंग हुई, लेकिन वापस स्टॉक सत्तर पे आ गया। सत्तर पे वापस से एंट्री हुई। उसके बाद वापस स्टॉक आठ हज़ार पाँच सौ सतासी तक गया, लेकिन अभी वापस से ये स्टॉक सतहत्तर तक आ चुका है। ऑरेंज तो यहाँ पर क्या बनी हुई है? ये एक रेंज बनी हुई है स्टॉक की और स्टॉक इसी रेंज में अटका हुआ है। ब्रेकआउट ब्रेकडाउन कब होगा? अगर ये स्टॉक हमें सौ के ऊपर ब्रेकआउट देता है तो बड़ी रैली आएगी या फिर हमें ये स्टॉक क्या करे? साठ के नीचे ब्रेकडाउन दे दे तो यहाँ पर हम बड़ा सा शोर से चल मार सके। ठीक है तो यही सिर्फ़ हमारा यहाँ पर क्या है, ये तो इम्पोर्टेंट लेवल से अभी दोस्तों एक अपडेट यहाँ पर निकल कर आ रहे हैं कि कंपनी के रिज़ल्ट आपको देखने को मिलेंगे। बीस नाइन्थ अप्रैल को डेफिनेटली स्टॉक फोकस में रहेगा, लेकिन इसमें अच्छा क्या है? वो समझो स्टॉक कहाँ पे खड़ा है। स्टॉक अभी बीच में खड़ा है, अगर रिज़ल्ट अच्छे आए या फिर रिज़ल्ट बुरा है, अच्छे आए तो ऊपर की तरफ़ रैली दिखाएगा। बुरा है तो नीचे की तरफ़ डाउन साइड में दिखाएगा तो हमें यहाँ पर क्या मिलेगा? हमें यहाँ पर एक अपॉर्चुनिटी मिलेगी। फॉर एग्जांपल मान लो कि स्टॉक अगर यहाँ पर कई बार खड़ा होता है रिज़ल्ट के टाइम पर और अगर रिज़ल्ट खराब आता है तो ये गिर जाता, हम यहाँ पर बाइक करके बैठ जाते हैं, अपना ऐसा वैसा सब कुछ निकल जाता, अगर यहाँ पर स्टाफ नहीं यहाँ पर घूम रहा होता। हमने शोर से मारा तो ऐसे ऊपर का लगा रहता है। अगर अच्छे रिज़ल्ट आते हैं तो स्टॉक ऊपर की तरफ़ मूव कर जाता है। वहाँ पे हमारा जो है वो कट जाता तो ये अच्छी चीज़ है कि लेवल्स के बीच में है। अभी स्टॉक ब्रेक नहीं की है। किसी भी लेवल को खराब रिज़ल्ट आए सत्तर का लेवल ब्रिज होता है, शॉर्ट से मारो पाँच हज़ार छह सौ पचपन तक आपको टारगेट मिल जाएगा। अच्छा रिज़ल्ट आए ऑन the other side अगर पिचासी के ऊपर निकलता है बाई कर लो, आपको नौ हज़ार पाँच सौ तक के टारगेट्स मिल जाएँगे। सिंपल इजी क्रिस्टल क्लियर यहाँ पर हमारा सेटअप है, पर इस सेटअप को फॉलो करना है। तो दूसरी ओर हम यही करते वीडियो कॉल लगाओ, प्लीज़ लाइक करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कर लेना।